हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका dataflair dart programming के इस free सर्टिफिकेशन कोर्स में। काफी दिनों से आप लोगों की रिक्वेस्ट आ रही है, मेल्स आ रहे हैं कि सर डार्ट का कोर्स शुरू करिए। तो चलिए शुरुआत आज करेंगे dart programming के साथ। लेकिन आज के इस वीडियो में हम बहुत इंट्रोडक्शन कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करने वाले हैं और सबसे मेजर जो कॉन्सेप्ट जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं, why there is a need of Dart when already multiple languages are available। कि सर जावा है, पाइथन है, डॉटनेट के मल्टीपल technologies अवेलेबल हैं, सी शार्प है, PHP है, then why there is a need of Dart, why we go for the Dart technology, right? या dart language हम क्यों सीखें? तो यही हमारा आज का कॉन्सेप्ट होगा। And believe me, this is one of the most fantastic language. दूसरा जो हम यहां पर बात करेंगे, जो अक्सर बच्चे मुझसे पूछते हैं कि sir is any prerequisition to learn this Dart technology, कि क्या मुझे प्रीवियसली कोई लैंग्वेज का नॉलेज कंपलसरी है? तो मैं बोलूंगा बिल्कुल भी नहीं। यदि आपने पढ़ा है that is an extra advantage. अगर आपने सी पढ़ा है, अगर आपने जावा पढ़ा है, ठीक है, क्योंकि जो डार्ट टेक्नोलॉजी है या जो डार्ट लैंग्वेज है, it mostly follow the syntaxes of C and Java. C, C++, Java के सिंटेक्सेस को फॉलो करती है ये लैंग्वेज। तो यहां पर अगर आपको कोई प्रीवियस लैंग्वेज का नॉलेज है तो अच्छी बात है, और अगर नहीं है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इस पूरे कोर्स को हम बिगिनिंग से पढ़ने वाले हैं। तो even for a beginner who don't know anything about the programming, he or she can easily understand this Dart language, right? लेकिन शुरुआत यहां पर हम यहां से करेंगे कि सर इस लैंग्वेज को हमें क्यों पढ़ना है, why we should go for this Dart language, right? तो वाई हमारा सबसे पहला कॉन्सेप्ट होगा, why dart. Then second हम बात करेंगे what is dart, कि डार्ट क्या है सर, इसको हम कैसे यूज करेंगे, ओके, एंड then finally इसको कैसे सीखा जाएगा। तो आप देखिए वाई की अगर हम बात करें, believe me again I am telling you it's a most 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 important language nowadays. Excited, नई टेक्नोलॉजी है यार, नई टेक्नोलॉजी, नया जोश, नई उमंग, तो एक्साइटमेंट लेवल कितना है ये बताइए, कमेंट करिए और बताइए मुझे कि कितने एक्साइटेड हैं आप इस नई टेक्नोलॉजी को लेके। आप देखिए लैंग्वेज तो ये 2011 में आ गई थी, है ना, and this language actually given by the Google in 2011, लेकिन यूज में आई है 2016-17 में। ओके, तो क्या रीजन था डार्ट को यूज करने का? तो यहां पर आप देखिए कि जैसे जैसे टाइम चेंज होते हैं ना, वैसे वैसे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में भी काफी चेंजेस आए। कि फर्स्टली जब सॉफ्टवेयर डेवलप होते थे तो वो होते थे डेस्कटॉप एप्लीकेशन। डेस्कटॉप एप्लीकेशन मतलब फॉर अ सिंगल यूजर आपने एक सॉफ्टवेयर को डेवलप किया है और उसको यूज करने वाला क्लाइंट एक सिंगल क्लाइंट है। लेकिन फिर आया वेब डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट, कि जहां पर हम वेब डेवलपमेंट की बात करते हैं, इंटरनेट बेस्ड एप्लीकेशन की हम लोगों ने बात की, ओके, और वेबसाइट बनना शुरू हुई।
ओके, इसके बाद जो तीसरा फेज आया वो आया मोबाइल डेवलपमेंट का। तो यदि आज की हम बात करें तो बॉस मोबाइल डेवलपमेंट क्या है ये मुझसे बेटर आप समझते हैं, because nowadays everyone wants the software on a mobile. अब हर व्यक्ति सॉफ्टवेयर को मोबाइल पे चाह रहा है। पहले वेबसाइट को हम यूज करते थे सिस्टम पे या लैपटॉप पे, but now I want to access the same website in mobile. Okay, और जब हम मोबाइल एप्लीकेशन की बात करते हैं तो फिर मोबाइल में हमारे पास मल्टीपल चॉइस आती है, क्योंकि मोबाइल मेनली अगर देखा जाए तो दो ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करता है, या तो एंड्रॉइड या आईओएस। हालांकि तीसरा भी विंडोज है, but most of the user either go for Android और आईओएस। ओके, लेकिन यहां पर जब मोबाइल डेवलपमेंट की शुरुआत हुई थी तो शुरुआत हुई थी नेटिव प्लेटफॉर्म के साथ। नेटिव प्लेटफॉर्म मतलब क्या कि बॉस यदि मैं एंड्रॉइड के लिए ऐप डेवलप कर रहा हूं तो I can not use that app in iOS, और अगर मैं iOS के लिए ऐप डेवलप कर रहा हूं so I can not use that app in Android. तो यदि एंड्रॉइड डेवलपमेंट मुझे करना है तो फिर मुझे जाना पड़ता, मैं जावा पे जाऊंगा या मैं कॉटलिन पे जाऊंगा। ओके, लेकिन जावा और कॉटलिन को यूज करके अगर मैं एंड्रॉइड बेस्ड एप्लीकेशन बनाता हूं तो I can not use this on iOS। तो फिर iOS के लिए हम कौन से लैंग्वेज यूज करते हैं सर? तो iOS के लिए हमारे पास ऑप्शन था ऑब्जेक्टिव सी, अभी भी है हालांकि ऑब्जेक्टिव सी को हम यूज करते हैं या स्विफ्ट टेक्नोलॉजी को हम यूज करते हैं। तो कॉन्सेप्ट ये बोलता है कि ये सब नेटिव प्लेटफॉर्म है, राइट, कि यदि मैंने ऑब्जेक्टिव सी या स्विफ्ट को यूज करके कोई सॉफ्टवेयर या ऐप डेवलप किया है तो वो एंड्रॉइड पे नहीं चलेगा, और अगर मैंने जावा या कॉटलिन को यूज करके कोई ऐप डेवलप किया है तो वो iOS पे नहीं चलेगा। लेकिन यहां पर यूजर की प्रॉब्लम जो शुरू हुई वो यहीं से शुरू हुई, because most of the user या तो एंड्रॉइड यूज कर रहे हैं या iOS use कर रहे हैं। तो पहले ये होता था कि बॉस हर ऐप के दो वर्जन बनते थे, एक एंड्रॉइड वर्जन और दूसरा iOS version, right. लेकिन यहां पर प्रॉब्लम भी काफी आई कि अगर कोई अपडेशन आता है तो मुझे फिर दोनों में अपडेशन अलग अलग टेक्नोलॉजी के साथ करना है। तो यहां पर रिक्वायरमेंट आई क्रॉस प्लेटफॉर्म की। क्रॉस प्लेटफॉर्म मतलब क्या कि सर मैं एक ऐसा ऐप बनाना चाहता हूं जिसको मैं एंड्रॉइड पे भी रन कर सकूं और जिसको मैं iOS पे भी रन कर सकूं। लेकिन फिर पता है इसमें एक सजेशन और दिया गया कि यार अगर ऐसा कोई ऐप बनाना है ना तो आप एक काम करो, उसकी वेबसाइट बना दो, just create a website for that. आप एक वेबसाइट बना लो, तो वेबसाइट को आप एंड्रॉइड पे देख लो या वेबसाइट को आप iOS पे देख लो। अगर आपको लगता है कि आपको कंटेंट दोनों पे शो करने हैं तो ये तो क्लियर है कि एंड्रॉइड के ऐप iOS पे नहीं चल सकते, तो आप उसके लिए एक वेबसाइट डिजाइन कर लो यूजिंग HTML, CSS, JavaScript। लेकिन अगर मैं HTML, CSS और JavaScript को यूज करके वेबसाइट डिजाइन करता हूं, समझना प्रॉब्लम, मतलब बात हमारी यही चल रही है why dart, कि dart language हम क्यों सीखना चाह रहे हैं, राइट। तो आता हूं मैं उस पर भी, लेकिन प्रॉब्लम तो समझो कि डार्ट को लाया क्यों गया है। तो यहां पर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यह दिया गया कि अगर आपको क्रॉस प्लेटफॉर्म ऐप चाहिए तो क्रॉस प्लेटफॉर्म ऐप की बजाय आप एक वेबसाइट डेवलप कर लो। लेकिन आप एक चीज समझो जरा, आपने कभी किसी वेबसाइट को लैपटॉप पे देखा हो या उसी वेबसाइट को अगर उसका मोबाइल वर्जन नहीं है तो आप उसी वेबसाइट को मोबाइल पे देखिए, लुक एंड फील इतना बेकार होगा कि आप उस वेबसाइट को मोबाइल पे बंद ही कर दोगे।
क्योंकि लैपटॉप पे एक वेबसाइट का व्यू और एक मोबाइल पे वेबसाइट के व्यू में बहुत बेसिक नहीं, बहुत मेजर डिफरेंस होता है। We can not say that it's a basic difference, it's a major difference in the look and feel of a website in a mobile as well as in a laptop. तो फिर प्रॉब्लम वहीं के वहीं आ गई कि सर वेबसाइट तो नहीं बना सकता क्योंकि वेबसाइट बनाने जाऊंगा तो लुक एंड फील यूआई बिगड़ रहा है। तो यहां रिक्वायरमेंट आई कि बॉस एक ऐसा फ्रेमवर्क चाहिए जो मुझे क्रॉस प्लेटफॉर्म ऐप बनाने के लिए सपोर्ट करे। क्रॉस प्लेटफॉर्म ऐप मतलब जहां पर मैं यदि किसी ऐप को डिजाइन करता हूं तो मैं उस ऐप को एंड्रॉइड पे भी यूज कर सकता हूं और उसी सेम ऐप को मैं iOS पे भी यूज कर सकता हूं या विंडोज में भी यूज कर सकता हूं। तो यहां पर फिर आई कुछ क्रॉस प्लेटफॉर्म फ्रेमवर्क्स। यार इस कोर्स को आगे बढ़ने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो मुझे आपके साथ डिस्कस करना है, और वो ये कि इस कोर्स का पूरा एक कोर्स करिकुलम है जो आप लोगों को dataflair की वेबसाइट पे मिल जाएगा। इस पूरी टेक्नोलॉजी को हमने मल्टीपल पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, लेकिन आप क्या चाहते हैं कि हम हर टॉपिक में डिटेल में जाके बात करें, विद इंटरव्यू प्रिपरेशन के साथ बात करें, या आप केवल इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ना चाहते हैं? तो फटाफट कमेंट करके मुझे बताइए इंपॉर्टेंट या डीप डाइव। यहां पर इंट्रोड्यूस हुए कुछ क्रॉस प्लेटफॉर्म फ्रेमवर्क, जिसमें दो सबसे मेजर फ्रेमवर्क, हालांकि आए तो बहुत सारे हैं, ठीक है, लेकिन दो सबसे popular framework, one is Flutter and second is React. ठीक है, one is Flutter and second is React Native या रिएक्ट जेएस हम जिसको बोलते हैं रिएक्ट, राइट। तो flutter और रिएक्ट ये दो ऐसे फ्रेमवर्क हैं जो सबसे ज्यादा पॉपुलर हुए कि बॉस अगर आपको क्रॉस प्लेटफॉर्म पे जाना है then you should go for Flutter और रिएक्ट फ्रेमवर्क, राइट। इसके अलावा there are lot of frameworks introduce. Even अगर आप बात करें तो कॉटलिन जो है, जिसको अभी मैं बात कर रहा हूं कि हम नेटिव प्लेटफॉर्म के लिए यूज कर रहे हैं, कॉटलिन मल्टीपल प्लेटफॉर्म के नाम से भी एक फ्रेमवर्क है जो उसको आप यूज करके मल्टी प्लेटफॉर्म ऐप भी डिजाइन कर सकते हैं, या आयनिक करके है, जैमरिन करके एक आपका फ्रेमवर्क है। There are lot of frameworks are available अगर आप क्रॉस प्लेटफॉर्म ऐप डिजाइन करना चाह रहे हैं। Nowadays there are lot of framework, right, लेकिन the most popular frameworks are Flutter और रिएक्ट। flutter जो है it is given by Google और रिएक्ट जो है it is given by Facebook. तो ये सबसे दो पॉपुलर फ्रेमवर्क आए, लेकिन ये तो फ्रेमवर्क है, Flutter is a framework, जैसे हम बोलते हैं ना एंड्रॉइड is what, Android की जो programming होती है वो जावा में होती है, Android is a framework actually operating system है, लेकिन उसकी programming किस में होती है, जावा में। Got my point? तो वैसे ही यदि आप बात करें कि यदि मुझे flutter को यूज करना है for cross platform app designing, या मुझे रिएक्ट नेटिव को यूज करना है, रिएक्ट को यूज करना है, राइट, तो यहां पर अब आपको चाहिए एक लैंग्वेज जिसको यूज करके आप ये क्रॉस प्लेटफॉर्म का कोड लिख सकेंगे, राइट। तो जिस लैंग्वेज की हम बात कर रहे हैं, this language is basically used for Flutter. ये सपोर्ट करता है flutter को for cross platform app designing. तो Dart language is basically used in Flutter framework for developing a cross platform app. लेकिन केवल ये कहना कि बॉस डार्ट को यूज करके हम केवल क्रॉस प्लेटफॉर्म ऐप ही डिजाइन कर सकते हैं, this is absolutely wrong. Now Dart can be used for multiple purpose. तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं Dart is a multipurpose language. Multipurpose language, it is not at all restricted on a mobile development. No doubt this language is basically used for mobile development and cross platform mobile app development. कि जहां cross platform mobile app develop करना है वहां पर हम यूज करते हैं with this Flutter Dart language को। तो हम भी यहां पर डार्ट को जो सीखेंगे उसमें मेन एम हमारा यही है कि at the end we will become a cross platform mobile app developer, कि हम flutter को यूज करके एक क्रॉस प्लेटफॉर्म ऐप बनाएंगे। एंड बिलीव मी, इस पूरे कोर्स में शुरुआत से लेके एंड तक हम मिनिमम 20 to 30 project design करेंगे, लेकिन उसके लिए पहले हमें डार्ट को सीखना पड़ेगा, उसके बाद आपको flutter पे आना पड़ेगा। तो वो एक अलग कोर्स होगा हमारा, लेकिन पहले हम डार्ट की बात करेंगे, उसके बाद हम flutter विथ डार्ट जो कि हमारे नेक्स्ट साइकिल की होगी या नेक्स्ट साइकिल वाली बात होगी, अपकमिंग वीडियो में हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। बट I hope यहां तक अभी आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया है। तो डार्ट लैंग्वेज को हमें क्यों पढ़ना है ये बात समझ में आई। लेकिन जैसा कि हम बात कर रहे थे कि boss it is actually a multipurpose language. So now I can say that Dart can be used for desktop application, Dart can be used for web development. मतलब यदि आप एक ऐसी वेबसाइट बनाना चाहते हैं जिसके इंटरफेस को आप मोबाइल पे भी वैसा ही लुक एंड फील देना चाहते हैं जैसा कि आप एक्चुअली आपकी वेबसाइट को ओरिजिनल लुक एंड फील देते हैं लैपटॉप पे, तो एक ऐसी वेबसाइट जिसको आपको मोबाइल और लैपटॉप दोनों पे आपको प्रॉपर इंटरफेस के साथ डिजाइन करना है, that is possible with the Dart technology. या जिसको डार्ट को यूज करके हम इस तरीके का इंटरफेस डिजाइन कर सकते हैं which is actually provide proper look and feel in mobile as well as in laptop और डेस्कटॉप, जो भी आप बात करें। तीसरा, Dart can also be used for developing an IoT application, कि Dart is also success in IoT application. तो अब ये कहना कि Dart is only used for mobile app development, that is not absolutely correct. Yes, majorly used for this purpose, but now it is available for multiple technology या मल्टीपल पर्पस के लिए हम इसको यूज करते हैं। लेकिन अब यहां पर क्वेश्चन आता है, सर डार्ट के बारे में थोड़ा सा बता दीजिए। ये तो समझ में आ गया डार्ट हमें क्यों पढ़ना है, डार्ट की रिक्वायरमेंट क्या है, ओके। तो अब देखिए, अगर आप इसकी एक लाइन डेफिनेशन को सुनेंगे तो शायद आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें सारे के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स एक लाइन में ही सपोर्ट में आ गए। It's an open source platform independent object oriented programming language.
ठीक है, ओपन सोर्स है, that mean source code is openly available. तो डार्ट कम्युनिटी के लिए ये बेस्ट है कि बॉस यदि आप किसी फर्दर डेवलपमेंट के लिए डार्ट का सोर्स कोड चाहते हैं तो this source code is openly available, it's an open source freeware, there is no need to purchase any licence software to install Dart in our machine. मतलब आप अगर आपको लगता है कि अभी आपको डार्ट की programming अपने लैपटॉप पे शुरू करना है तो जस्ट आप इसके जो सेटअप पे जाइए, इसके सेटअप को डाउनलोड करिए and your laptop is ready. Even आपको ये भी नहीं करना है तो there is an online editor available जिसमें आप डार्ट की programming बड़ी आसानी से करते हैं। मैं अभी आपको इंस्टॉलेशन के टाइम पे दोनों ऑप्शन बताने वाला हूं। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, that means it follows all the features of object oriented programming like inheritance, encapsulation, classes, object, collection framework को सपोर्ट करता है। There is a collection, generic classes का सपोर्ट है। अगर आपने जावा पढ़ी है तो you know what is collection, what is generic. अगर आपने C++ में STL पढ़ा है तो आपको पता होगा कलेक्शन क्या होता है। अगर आपने पाइथन पढ़ी होगी तो शायद आपको पता होगा कलेक्शन क्या होता है। This is one of the most fantastic concept for any languages. तो कलेक्शन सपोर्ट यहां पर आपको मिलेगा। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के सारे फीचर को सपोर्ट कर रही है। प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, so that you can develop an app which runs on multiple platform. So this are some important features about this Dart technology. तो I hope अभी इस इंट्रोडक्टरी वीडियो में आपको यह समझ में आया होगा कि why we should go for Dart, what is actually Dart. लेकिन अब जब इसको सीखने की बारी आएगी तब हम इसके डिटेल में बात करेंगे, जहां पर हम डार्ट की हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे, ठीक है, डार्ट किस तरीके से डेवलप हुई है, क्या इसकी नीड है, इन सारे कॉन्सेप्ट को हम हमारे अपकमिंग वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो बस बने रहो, समझते रहो। और इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो मैं आपके साथ शेयर करता हूं कि बॉस डार्ट को जितने लेवल पे हम सीखते जाएंगे उतने लेवल पे हम इसके इंटरव्यू क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। जैसे जैसे डार्ट में हमारी programming एक लेवल तक पहुंचेगी हम इसमें प्रोजेक्ट डेवलपमेंट शुरुआत से शुरू करेंगे। ऐसा नहीं कि at the end of the Dart हमें प्रोजेक्ट बनाना है। यदि हमें लगता है कि सर जितना कॉन्सेप्ट हमने सीखा है क्या इससे कोई माइक्रो प्रोजेक्ट बन सकता है, तो हम बिल्कुल ट्राई करेंगे। तो ओवरऑल कहने का मतलब यह है कि इस पूरे कोर्स में आपको इंटरव्यू क्वेश्चंस मिलेंगे डार्ट से रिलेटेड, प्रोजेक्ट्स आपको मिलेंगे, नोट्स आपको मिलेंगे। सो बस बने रहिए, पढ़ते रहिए और खुश रहिए, ठीक है। तो चलिए मुलाकात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye.